पाइसीज वेलकम चुवारे एंजली काइड़न्स आई होप आप सब अच्छे होगे अपमें लाइफ में सब बढ़ियां कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे आज में फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं कि अपका 2024 कैसा रहन करोगे लेकिन अगर उसको बहुत दिल से लगा के बैठ जाओगे ना कि ये तो मेरा है मैं किसी के साथ शेयर नहीं करूँगा अप ग्रीडी हो गया उसनी चीज़ी को लेके या अटैच्मेंट अगर आपने किसी चीज के लिए क्रियेट कर ली तो ये आपके लिए प्लम बन सकता है 2024 में हो सकता है लोग आपसे बात करना चाहते हैं पर आप उसी एगो के चकर में आप उनसे बात नहीं करोगे और ये आप अपने लिए एक बहुत बड़ा गड़ा खोद लोगे ठीक है तो यहाँ पे किसी चीज से बहुत जादा अटैच्मेंट या अपने चीज से अटैच्मेंट जोड़ देना या उस चीज के लिए इगो दिखाना यह आपके लिए कहीं न कहीं प्रॉब्लम क्रियेट करेगा आएगे देखते हैं और क्या कार्ट्स आपके लिए बताते हैं पाइव ओफ कप्स ओके टार थ्री ओफ कप्स एंडी चैरिय देखो मैं पहले कहूंगी इश्वर मैंने कहा आपको सब कुल देगा आपकी लाइफ बहुत ही बेस्ट रहने वाली है आपका काम कब खराब होगा जब आप किसी से बहुत ज़्यदा अटैच्मेंट रख लोग चैरिय का काड आया है सक्सास है करियर मैं ठीक है life में आगे बढ़ोगे बहुत तेजी से आगे बढ़ोगे balance आएगा celebration है ठीक है enjoy करोगे दोस्तों के साथ अपनी celebration भी लोगों के साथ share करोगे star का का काड आपकी wish fulfillment दिखा रहा है star का का काड आपका outer world में आपका status के सा रहने वाला ये दिखा रहा है आप शाइन कर सकते हो लेकिन यही सारी चीज जो आपके जीवन में अच्छी हो रही है न ये एक negative side भी create करेगी जैसे कि क्या जैसे कि अभी तो आप बहुत खुश हो लेकिन जब कहते हैं आप हमेशा इंसान का graph उपर तो नहीं जाता कभी ऐसा moment होता ह कि उसे downfall भी देखना पड़ता है मानते हो कि नहीं तो जब downfall होता है तो उसको समालने के लिए आप काबिल हो वो देख पाओ कि जो कि disappointments होती life में सब कुछ तो अमारे लिए नहीं होता न जीवन में यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहे है कि अगर आप उसमेंने कहा भी समाल आपके लिए वो साल आपको अपग्रेड ही करेगा आपकी तो अच्छा स्टेटस सोसाइटी में बनाएगा बट वही है कि आप उस चीज को सम्हाल पाते हो कि नहीं कहते हैं कभी कभी success का जो नशा होता है वो सर चड़ जाता है ठीक है इस चीज को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है इस चीज को आपको balance करने की जरुवत है नए लोगों से आप मिलोगी नए लोगों से आपकी दोस्ती होगी ठीक है पर बहुत ज़्यदा उन पर trust करना कहीं न कहीं आपका काम खराब कर सकता है आप अकेले भी बहुत कुछ कर सकते हो कभी यह मत सोचना कि व queen of swords यहाँ पर आपके लिए है the fool चीजों को आगे इपने को let go करने की energy यहाँ पर आ रही कि अगर कुछ खराब भी होता है let go करो कोई बात नहीं कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो गई ठीक है यहाँ पर काज़दा अगर कुछ खराब हो रहा है तो कोई बात नहीं बहुत पर दिमाग बना ली बहुत बड़ी बात चुकि अभी भी पाच कप मेंसे दो ही कप तीनी कप गिरे दो कप बच्चे होएं आप चाहो तो उन चीजों को लेके भी life में आगे बढ़ सकते हो और कुछ बना सकते हो फिर से चुकि आपके नरकाबिलियत है बट वही चीज है कि आप उनको लेके बैट जोगे रोने धोने तो कुछ नहीं होने वाला यहाँ पर आपकी कोई विश अन्देज आपने कुछ बहुत टाइम से सोच रखा है कि काश ऐसा हो जाए काश ऐसा हो जब वो आपकी विश फुल्फिल्मेंट होते हुए दिखाई दे हैं यहाँ पर ऐ आप अपने फिजीक की ध्यान रख रहे हो आप अपने स्किन का ध्यान रख रहे हो या क्यालो कि आप अपने इनर सोल का ध्यान रख रहे हो पीस क्रिएट करते हो अपने साथ मेडिटेट करते हो या कुछ ऐसा आप अपने उपर ध्यान दे रहो या तो आपने काम कोई भी क कैसा भी का, उसको उसको निखार रहे हो, उसको इपर काम कर रहे हो, तो उसका बहुत ही अच्छा रिजदर 2024 में मिलेगा, ठीक है, अब यहाँ पर कुछ लोगों के लिए एक मेसेज यह है, कि कोई female आपको आपके उपर या तो नज़र रख रही है, males अगर आप देख रहे हो या वो आपसे बात करना चाहती है, बट आपका ये ego वाला attitude उसको आपके करीब नहीं आने दे रहा है, ठीक है, वो आपसे बात करना चाहती है यहाँ पर, 2024 में वो हो सकता है, आपसे communicate करें, आपके करीब आने की कोशिश करें, बट आपका ego या आपका जो भी है, वो उनको आपके करीब नहीं आने देगा, यहाँ पर हो सकता है कि कोई female आप पर नज़र भी रख सकती है, आपके life में, उनके लिए जो आप no contact में हो, आगे आगे बढ़ते हैं, ओके friends में भी मुझे ऐसा लगता है कि आपकी तरफ लोग बहुत attract होंगे, यह कोई आप कहलो love में भी, यह कहलो की friendship के लिए भी, लोग आपके तरफ बहुत attract होने वाले दोस्ती करेंगे, आपके status को देखके, आपकी personality को देखके, आपके nature behavior को देखके, वो आपके तरफ खीचे चले आएंगे, लोग आपसे दोस्ती करना चाहेंगे, फिर भी मुझे से लगता आप बहुत आप शेयर नहीं करोगे, अपनी personal चीज़े शेयर नहीं करोगे, में लाइफ में क्या चलता है, क्या नहीं चलता है, हाँ, दोस्त रहेंगे, दोस्ती निभाओगे, जिस अब कुछ करोगे, दोस्तर यहाँ दिख रहा है कि यह आपका chariot है ना, जो आपके life में success लेकर आ रह कर रही हूँ, क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, मैं यह कह रही हूँ, कि आप अपने plan किसी साथ discuss नहीं कर रहे हो, आप अपना plan share नहीं कर रहे हो, कि आप क्या करने वाले हो, बस लोग को शौक देना, लोग को बस अपनी success, मतब success के आवाज आए, ठीक है, चुप चाप choice, एक बात मुझे और लग रही है, आप बहुत ज़्यादा सक्थ बन रहे है, बहुत ज़्यादा cruel बन रहे हो, थोड़ा सा flexible होने की जरुवत है आपको, next year कोशिश करना, थोड़ा flexible, adjustment करना, या understanding लेके आना, यह ज़रूरी, बहुत ज़्यादा rigid हो जाना, यह ideal हो जाना, व हर minute कहलो, कोई भी काम हम करते हैं, हमें उसमें choice मिलती है, ठीक है, हमें choice मिलती है, और यह हमारा decision होता है, आज हम क्या करते हैं, आज हम क्या चुनते हैं, जो हम चुनते हैं, वो हमारा future decide करता है, hostility, ओके, आप थोड़े से ऐसा भी हो सकते हो कि यार, गुसा बसा रह सकता है किसी को माफ ना करना, ये भी हो सकता है, कि नहीं मैं माफ नहीं करने वाला किसी को, वो असलिए हो सकता है, आप बहुत अदा rigid वाली energy में रहो कि नहीं मैं तो ऐसे कैसे माफ कर दू, ऐसे वाला चकर रह सकता है आपका, and conflict हो सकता है आपके साथ, मतलब आप किसी के साथ जग 2024 में safe रहेंगे, look for a sign कभी समझ में आए ना क्या हो रहा है तो थोड़ा सा wait करना, रुकना और थोड़ा विश्वास करना यूनिवर्स पे वो आपको ज़रूर कोई ना कोई sign देंगे आपको पता चलेगा कि आपको life में क्या करना है heart attack and loss यह तो रहे है, हम ने 5 of cups में भी रेखा ठीक है, यह तो होता ही हो यह तब ही होता है, हम किसी से बहुत ज़दा attach हो जाते हैं, यह दिल का दुखना ही है, और दिल जब किसी से लगा बैठते हैं, तो थोड़ा बहुत दुख होता ही है ठीक है, वह मैं लव वाली बात नहीं कर रही है बट मैं मेरा कहने का मतलब है हम विश्वास करने लगते हैं बहुत ज़दा किसी पर practice safe shifting देखो, वही बात आपसे कहा जा रहा है practice safe shifting by altering your physical appearance and mannerism यार, चीजों में ना ढलना सीखो आपके लिए next year यही आयने वाला है कि हम कैसे flexible बन सकते हैं हम कैसे समय के साथ हमें बदलना होगा हम एक तरीके से नहीं रह सकते हैं हमें situation के साथ खुद को डालना खुद को बदलना आना चाहिए and devotion है याँपे trust your spiritual guidance हो सकता है उसे कापी लोग कृष्णा को बहुत मानते हो उनकी guidance लेते हो यहाँ पाई trust your spiritual guidance your commitment has been recognized you are loved unconditionally truly and आप जो सच्चे हो वो ईश्वर सबसे अच्छे तरीके से जानता है अब आपकी मन में उस समय कुछ भी चल रहा हो but आप true हो अंदर से यह आपका भगवान अच्छे से जानता है और वो आपके साथ है वो आपकी जरूर मदद करेगा लेकिन yes उसी में जैसमें आप सही हो to the sea मुझे यहाँ पर लख रहा है कि आप नई direction ढूंडोगे नई direction अपने लिए बनाओगे खोजोगे हाँ हो सकता है साल के बीच में कभी ऐसा भी हो कि आप lost हो मुझे नहीं समझ में रहा में life के साथ मुझे क्या करना चाहिए लेकिन मुझे यह नहीं समझ में रहा मुझे क्या चुदना चाहिए कहां जाना चाहिए मैं भी बहुत confused हूँ लेकिन ये direction आप ही को चुनना पड़ेगा, ये मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी, ठीक है, life को direction देने की अपने, कुछ धून रहे हो, कुछ करना है life में, उससे related कुछ धून रहे हो, तो भी आप ही को करना पड़ेगा, breakthrough, I soar into limitless love, light and joy, मैं आपको बता दू, आप जो हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो आपको रोक सकता है कभी, और आपकी कोई भी limit नहीं है, आप चाहो life में कुछ भी कर सकते हो, पर खुद को एक push देना बहुत ज़रूरी है, खुद में एक बदलाप करना बहुत ज़रूरी है, अपने comfort zone से बाहर आना बहुत ज़रूरी है, और ये सब आपको 2024 में मिलने वाला है, ये सूच लो, new vision, आप नए चीज़ों करने वाले हो, देखो जिससे मैंने कारा, टूरसी, आपको direction मिलेगा, आप new चीज़े कर सकते हो, आपको, आप कुछ new visions बनाओगे, मुझे क्या करना है, मैं अपने आपको 5 साल बात कहां देखता हूँ, मै कहां देखना चाओता हूँ, ये life से मैं satisfy हूँ, बहुत सारी question अपने आप करोगे, oh god, lovers, okay, तो आप किसी new love से भी मिल सकते हो, हो सकता है, आप separation में हो, तो आप दुनों करीब आ सकते हो, और आपको किसी new person से भी प्यार हो सकता है, यहाँ पर, आगे देखते हैं, control, okay, देख कभी-कभी क्या, खुद को control करना होता है, मों मैं मानते हूँ, बहुत की situation को हम नहीं control कर सकते हैं, जो outer world में होता है, मत, yes, inner world को हम control कर सकते हैं, हो सकता है, आपको मज़ा आए कि हम दूसरों को control कर रहे हैं, कुछ चीज़े आपकी साबसे भी हो, पर जब आप दूसरों को control क कुछ को control कर पाओगे न, कुछ को नहीं control कर पाओगे, जब नहीं कर पाओगे तो frustrate होगे, इंसानों की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे दूसरों को control करने की बजाए, खुद को कैसे control कर सकते हैं, इन चीज़े पे work करना आपके लिए अच्छा रहेगा, आएए देखते हैं ओमाइगाद, तो यह आए हैं, यहाँ पे यह जो person है न, यह life में, यह किसी के साथ भी आता है रिलेशनशिप में, यह जो भी चैसा भी person है, सिर्फ रिलेशनशिप नहीं, मैं इस person के बारे में बात करने वाली हूँ, आप मैंसे कुछ लोग के life में यह person आ सकता है, यह आप भी हो सकते हो next year, कि आप जिसके जिन्दगी में जो होगे, वो person बहुत lucky होने वाला है, आप उनके लिए बहुत सारे efforts करने वाले हूँ, या कोई person आपके life में आने वाला है, male, या especially females, अगर आप देख रहो तो आपके लिए मुझे यहाँ पर दिख रहे है, कोई person आपके life म में आने वाला male, जो आपके लिए सब कुछ करेगा, जो आपके लिए सब कुछ करेगा, जो आपको खुछ रखने की कोशिश करेगा, उपकी बहुत care करेगा, लेकिन yes, अगर आप उसकी इन कामों को appreciate नहीं करोगे, तो वो फिर अपने कदम पीछे भी ले लेगा, फिर वो आपके लिए पहले भी देखा यहांपर, आपके life में देखो next year जो भी problems आने वाले हैं, जो भी चीज़े होंगी, आप as a healer, आप दूसरों की मदद भी करने वाले हो, और खुद को भी heal करने वाले हो, अपनी problems से, तो yes, problems तो होंगी, बड़ आप as a healer काम करने वाले हो, यह थी आपकी reading तर आपको अच्छी लगती है, तो like कीज़ेगा, subscribe मैं चैनल वे तक नहीं किया है तो, और comment box में ज़रूवत आएगा, thank you for watching.